TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canada भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ पैंतालीस तक जा पहुँची। हलाकतें पच्चीस हज़ार छियासठ हो गई। मरदमशुमारी में उर्दू ज़बान को बतौर इनफरादी कौमी ज़बान शामिल किया जाए। पाकिस्तान की कौमी ज़बान उर्दू से मुतालिक कनाडा में अहम मुतालबा। पंजाबी को मुकामी ज़बान के तौर पर इंदराज कराने की कोशिशें करें। कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में लॉकडाउन में नरमी। सूबाई हुकूमत ने तीन मराहल पर मुश्तमिल मनसूबा पेश कर दिया। पहले मरहले में इंडोर डाइनिंग और रिटेल स्टोर्स को खोलने की इजाज़त होगी। कनाडा अमरीकी मईशत की बहाली में मदद करेगा। कनाडा की बैनुल अक़वामी तिजारत की वज़ीर की अमरीकी और मैक्सिकन हुकाम से गुफ्तगू। तिजारती उमूर को बेहतर बनाने के लिए मिलकर काम करने का अज़म। पाकिस्तान और तुर्की समेत आलमी दबाव के असरात। हमास और इसराइल में जंग बंदी का आगाज़। इसराइल और हमास ग्यारह रोज़ से जारी जंग बंदी पर रजामंद। हमास का जीत का ऐलान, गज़ा में जश्न। अफगान अमन अमल की कामयाबी, पाकिस्तान तालिबान पर असर रसूख इस्तेमाल कर रहा है। ज़ल्मी खलीलज़ाद कहते हैं कि अमरीका तालिबान और अफगान हुकूमत दोनों के साथ राब्ते में है। अमरीका इस जंग के ख़ात्मे के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। दुनिया में कोरोना वायरस केसेस साढ़े सोलह करोड़ से तजावुज़ कर गए। मूजी वायरस से अमवात चौंतीस लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ बाईस हो गई। चौदह करोड़ पैंसठ लाख इकहत्तर हज़ार सात सौ अड़तालीस कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
ओंटेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख सत्रह हज़ार नब्बे तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ पैंतालीस तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें पच्चीस हज़ार छियासठ हो गईं, जबकि बारह लाख बासठ हज़ार तीन सौ छियासठ मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख सत्रह हज़ार नब्बे तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार पाँच सौ बावन है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख पैंसठ हज़ार छः सौ बयालीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार छियासठ तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद दो लाख से तजावुज़ कर गई। सूबे में दो लाख बाईस हज़ार दो सौ उन्नासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार एक सौ बासठ अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख चालीस हज़ार नौ सौ तिरपन तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार छः सौ इकसठ है।
कनाडा में पाकिस्तानी हाई कमीशन ने कनेडियन हुकूमत से मुतालबा किया है कि मरदमशुमारी में उर्दू ज़बान को बतौर इनफरादी कौमी ज़बान शामिल किया जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में पाकिस्तानी हाई कमीशन ने कैनेडियन हुकूमत से मुतालबा किया है कि मरदमशुमारी में उर्दू ज़बान को बतौर इनफरादी कौमी ज़बान शामिल किया जाए। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तानी हाई कमीशन की जानिब से कैनेडियन हुक्काम से दरख्वास्त की गई है कि कनाडा में मरदमशुमारी दो हज़ार इक्कीस के दौरान उर्दू ज़बान को बतौर इनफरादी कौमी ज़बान शामिल किया जाए, जबकि माँ बोली के खाने में पंजाबी शाहमुखी और पंजाबी गुरमुखी का अलहदा ज़बानों के तौर पर इंदराज किया जाए। कनाडा में मुकीम पाकिस्तानी कैनेडियन शहरियों ने हाई कमीशन से कहा था कि वो कनाडा में मरदमशुमारी के लिए उर्दू को बतौर कौमी जबकि पंजाबी को मुकामी ज़बान के तौर पर इंदराज कराने की कोशिशें करें। पाकिस्तानी हाई कमीशन के तर्जुमान ने बताया कि हमने मुतल्लिका कैनेडियन हुक्काम को एक ख़त के ज़रिए उर्दू ज़बान को कैनेडियन मरदमशुमारी में इनफरादी कौमी ज़बानों की फ़हरिस्त में शामिल करने की दरख्वास्त कर दी है। तर्जुमान का कहना है कि इस मुतालबे का मकसद कनाडा में आबाद पाकिस्तानी कैनेडियन शहरियों की कीमती सकाफ़ती विरसे की पहचान और तरवीज है। हुकूमत से दरख्वास्त की है। ख़त के मतन में कहा गया है कि उर्दू पाकिस्तान की कौमी ज़बान है और पाकिस्तान के मुतनव्वे सकाफ़ती कौमी मंजरनामे में राब्ते और हम आहंगी के मजबूत ज़रिए के तौर पर अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है।
फोर्ड हुकूमत के ऐलान करदा मनसूबे के मुताबिक जून के वस्त तक रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग और रिटेल स्टोर्स को ख़रीदारी के लिए दोबारा खोलने की इजाज़त मिल जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकूमत ने तीन मरहलों में सूबे को बाहिफाजत खोलने का मंसूबा पेश कर दिया। डग फोर्ड हुकूमत के ऐलान करदा मंसूबे के मुताबिक जून के वस्त तक रेस्टोरेंटों में इंडोर डाइनिंग और रिटेल स्टोर्स को ख़रीदारी के लिए दोबारा खोलने की इजाज़त मिल जाएगी। ऐलान करदा इस मंसूबे के तहत ऑन्टारियो हुकूमत हफ्ते के रोज़ से ज़्यादातर तफरीही सहूलियात को दोबारा खोलेगी, लेकिन इज्तिमाई यानी टीम की सूरत में खेल खेलना ममनू होगा। ये पाबंदी अलबत्ता बरकरार रहेगी कि अफराद हर वक्त दूसरे लोगों से कम से कम दो मीटर का फासला बरकरार रखें। दोबारा खोलने के बड़े मंसूबे का पहला मरहला साठ फीसद अहल बालिग अफराद को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की अपनी पहली खुराक या चौदह जून तक मौसूल होने के दो हफ्तों बाद शुरू होगा। दूसरे मरहले के दौरान दस अफराद तक के बैरूनी इज्तिमात की इजाज़त होगी, लेकिन इंडोर इज्तिमात ममनू हैं। पहले मरहले में दिन के कैंपों, ग्राउंड्स और पार्कों को दोबारा खोलने के साथ साथ आउटडोर पूल और स्प्लैश पैड की भी इजाज़त होगी। दूसरा मरहला लगभग 21 दिन बाद शुरू होगा, जब ऑन्टेरियो के 70 फ़ीसद बालिग अफराद को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की कम अज़ कम एक खुराक दी जा चुकेगी और 20 फ़ीसद अफराद की मुकम्मल वैक्सीनेशन कर दी गई होगी।
कनाडा की बैनुल अक़वामी तिजारत की वज़ीर मैरी एनजी का कहना है कि कनाडा अमरीकी मईशत की बहाली में मदद करेगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा की बैनुल अक़वामी तिजारत की वज़ीर मैरी एंजी का कहना है कि कनाडा अमरीकी मईशत की बहाली में मदद करेगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि कनाडा इक़्तिसादी तआवुन और तरक्की की तंजीम के मेंबर ममालिक के साथ मिलकर कसीरुल जहती तौर पर काम करना पसंद करेगा, जहां डिजिटल टैक्स आयद करने के लिए बाहमी बैनुल अक़वामी मयार कायम करने की कोशिशें जारी हैं। Mary Ng U S M C A के पहले फ्री ट्रेड कमीशन इजलास के लिए अमरीकी तिजारती नुमाइंदा कैथरीन ताई और मैक्सिकन इकोनॉमी की सेक्रेटरी तातियाना क्लोदियर के साथ ऑनलाइन शरीक हुई। एनजी ने इजलास के बाद एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि पहली बार शुमाली अमरीका के तिजारती ताल्लुकात की नुमाइंदगी करने वाली तीन ख़वातीन का इकट्ठा होना हैरत अंगेज़ और तारीख़ी मौका था। इसका बुनियादी मकसद कारकुनों और माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक मुआहिदे की दफ़ात के निफाज को मुमकिन बनाना था। शुरका ने एक मुश्तरका बयान में कहा कि तीनों ममालिक ने इन दफ़ात पर मजबूत और महफूज मुस्तकबिल के हवाले से तबादला ख़याल किया। ऐसी दफ़ात से मुस्तकबिल के तिजारती मुआहिदों का मयार तय होता है। कारकुनों के हुकूक, माहौलियाती बेहतरी और तिजारत के माबैन उमूर को आगे बढ़ाने के लिए मिसाली तौर पर काम करना चाहिए।
इसराइल और हमास में जंग बंदी के बाद हमास ने जीत का ऐलान कर दिया। गज़ा में जश्न मनाया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
इसराइल और हमास में जंगबंदी के बाद हमास ने जीत का ऐलान कर दिया। गजा में जश्न मनाया गया। ग्यारह दिन हमले और खूनरेजी के बाद इसराइल और हमास में जंगबंदी हो गई। इसराइली मीडिया का कहना है कि इसराइल ने अमरीकी दबाव पर जंगबंदी का फैसला किया है। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक जंगबंदी पर अमल दरामद का आगाज़ आज सुबह चार बजे से हो गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने जंगबंदी का खैर मकदम करते हुए कहा कि इसराइली और फ़लस्तीनी क़यादत की ज़िम्मेदारी है जंग के बुनियादी असबाब पर गौर के लिए बातचीत करें। पाकिस्तान ने भी इसराइल और हमास की जानिब से जंगबंदी के ऐलान पर खैर मकदम किया है। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक जंगबंदी के ऐलान के बाद भी इसराइली अफवाज की जानिब से बमबारी और फायरिंग का सिलसिला जारी रहा।
अफगान अमन अमल में अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद ने कहा कि अफ़गानिस्तान में अमन अमल में अमरीका को पाकिस्तान की हिमायत हासिल है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफगान अमन अमल में अमरीका के खसूसी नुमाइंदे ज़लमे खलीलज़ाद ने कहा है कि अफगानिस्तान में अमन अमल में अमरीका को पाकिस्तान की हिमायत हासिल है। इस्लामाबाद समझता है कि ख़ित्ते के लिए इक़्तिसादी तरक्की अहम है और अफगान अमन अमल की कामयाबी के लिए तालिबान पर अपना असर रसूख इस्तेमाल कर रहा है। अमरीकी कांग्रेस में ख़ारजा उमूर की कमेटी की समाअत के दौरान अमरीकी कांग्रेस वुमेन सारा जैकब्स की जानिब से खलीलज़ाद से पूछा गया कि अफगान अमन अमल को पायदार बनाने में किन चैलेंजेस का सामना है। सवाल का जवाब देते हुए खलीलज़ाद का कहना था कि अमरीका हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि ये अमन अमल कामयाब हो। हमें मौजूदा हालात में मुज़ाकराती अमल को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान की हौसला अफज़ा हिमायत हासिल है। अपनी बात को जारी रखते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जो तालिबान पर असर रसूख रखते हैं। अमरीका तालिबान और अफगान हुकूमत दोनों के साथ राब्ते में है। तालिबान के कुछ मुतालबात हैं, जैसे कि वो काबुल हुकूमत की जानिब से कैदियों की रिहाई चाहते हैं। वो उन कैदियों के नाम अक़वाम मुत्तहिदा और अमरीका की कलअदम नामों की फ़हरिस्तों से निकलवाना चाहते हैं, जिनको पूरा करके हम कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं। ज़लमे खलीलज़ाद ने कहा कि जंग कई बरसों से जारी है, कुछ इससे मुनाफा भी कमा रहे हैं, लेकिन अमरीका इस जंग के ख़ात्मे के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकराती अमल में पाकिस्तानी किरदार से मुतालिक ज़लमे खलीलज़ाद का कहना था कि पाकिस्तानी सिपह सालार जनरल कमर जावेद बाजवा समझते हैं कि मुस्तकबिल इक़्तिसादी मफादात में ही है। पाकिस्तान को अंदरूनी चैलेंजेस का सामना है, लेकिन मेरी राय में जनरल बाजवा का हालिया दौरा काबुल काफ़ी मुस्बत था।
दुनिया भर में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोरोना वायरस के ढाई लाख से ज़ायद नए केसेस सामने आए, जबकि बारह हज़ार से ज़ायद कोरोना मरीज़ मौत के मुंह में पहुंच गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। इसकी तीसरी लहर के दौरान मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोरोना वायरस के ढाई लाख से ज़ायद नए केसेस सामने आए हैं, जबकि बारह हज़ार से ज़ायद कोरोना मरीज मौत के मुंह में पहुंच गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद सोलह करोड़ अट्ठावन लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ चौवन तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात चौंतीस लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ बाईस हो गई, जबकि चौदह करोड़ पैंसठ लाख इकहत्तर हज़ार सात सौ अड़तालीस कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक छः लाख दो हज़ार छः सौ सोलह अफराद मौत के मुँह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तीन करोड़ अड़तीस लाख तैंतीस हज़ार एक सौ इक्यासी हो चुकी है। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से दो लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ पैंसठ हलाकतें हो चुकी हैं।
जबकि इससे मुतासरा दो करोड़ साठ लाख इकतीस हज़ार नौ सौ इक्यानवे मरीज़ सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील फिर तीसरे नंबर पर आ गया है। ताहम ये अमवात के हवाले से फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां इस जानलेवा वायरस से चार लाख चवालीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद एक करोड़ अट्ठावन लाख अट्ठानवे हज़ार पाँच सौ अट्ठावन हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात पैंतालीस हज़ार छः सौ छब्बीस तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस इक्यावन लाख साठ हज़ार चार सौ तेईस हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चवालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात सात हज़ार दो सौ चौदह रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद चार लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV. TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.